Hello everyone, welcome to Shaifali Cooking Classes. आज मैं बनाऊंगी ऑथेंटिक साउथ इंडियन स्टाइल sambhar, जिसे मैं इडली और पीनट चटनी के साथ सर्व करूंगी। आप इसे डोसा और राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें क्या चाहिए वो देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने थ्री फोर्थ कप अरहर की और तुअर दाल ली है, जिसे मैंने आधे घंटे के लिए भिगो दिया है। तो ये हमें थ्री फोर्थ कप चाहिए। साथ ही मैंने ये एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। ये दस से बारह beans हैं, इन्हें भी मैंने चॉप कर लिया है। और ये मैंने बैंगन लिया है, ये लगभग आधा कप बैंगन है, जिसे पानी में डाल के रखा है जिससे वो काला ना पड़े। मसाले में मैंने यहाँ नमक और हल्दी ली है। तो ये हमें उबालने के लिए चाहिए। इन सभी चीज़ों को हम कुकर में डाल के बॉईल करेंगे। अगर आपके पास beans और बैंगन नहीं है तो आप लौकी और काशीफल यानी कि कद्दू वो ले सकते हैं। ऑथेंटिक sambhar में यही दो सब्जियां डलती हैं। तो ये कुकर में मैंने दाल ऐड किया, साथ ही मैं इसमें आलू ऐड करूँगी, बैंगन ऐड करूँगी और beans ऐड करूँगी। तो beans की जगह लौकी और बैंगन की जगह आप कद्दू ले सकते हैं। नमक ऐड किया, अभी हल्दी ऐड करूँगी, दो कप पानी ऐड करूँगी। इसमें पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम कुकर को बंद करेंगे और तीन सीटी आने तक हम इसे कुक करेंगे। धीमी आंच पे हमें तीन से चार सीटी लेनी है। अभी हम tadka बनाते हैं। तो तड़के के लिए हमें क्या चाहिए वो देख लेते हैं। मैंने यहाँ वन फोर्थ टीस्पून हींग ली है, आधा टीस्पून छोटी वाली राई जो बारीक राई होती है वो ली है, आधा टीस्पून मैंने मोटी साइज़ की राई ली है। अगर आपके पास नहीं है तो आप दोनों में से कोई भी एक ले सकते हैं। दो टेबलस्पून sambhar का मसाला लिया है, साथ ही वन टेबलस्पून गार्लिक लिया है जिसे चॉप कर लिया है, आधा टेबलस्पून अदरक लिया है जिसे भी चॉप कर लिया है, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर मैंने लिया है और ये आठ से दस curry leaves हैं, ये मैंने ड्राई curry leaves लिए हैं। आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश यूज़ करिए। साथ ही हमें दो होल red chilli चाहिए। इसमें आप कोई सी भी कश्मीरी, देगी या कोई भी ले सकते हैं। ये एक बड़े साइज़ का प्याज है जिसे मैंने चॉप कर लिया है। दो बड़े साइज़ के टमाटर मैंने चॉप किए हैं, इसे रफली चॉप करना है। और ये इमली का पानी है, मैंने एक लेमन साइज़ इमली को गर्म पानी में भिगोया और आधे घंटे के बाद उसका पल्प निकाल लिया और उसमें पानी ऐड करके उसको छान लिया है।
छौंक बना लेते हैं। तो ये मैंने तेल गरम होने रख दिया है, इसमें मैं मोटी राई ऐड करूँगी। साथ ही हम बारीक राई ऐड करेंगे और हींग ऐड करेंगे। राई जैसे ही हमारी चटक जाएगी फिर हम इसमें लाल मिर्च ऐड करेंगे। तो राई हमारी चटक गई है, लाल मिर्च ऐड कर देते हैं। साथ ही curry leaves ऐड कर देते हैं। फ्रेश curry leaves ज़्यादा अच्छा टेस्ट देती है। अब मैंने इसमें यहाँ अदरक और लहसुन ऐड किया। अगर आपके पास फ्रेश curry leaves हो तो आप फ्रेश ही यूज़ कीजिए, क्योंकि फ्रेश curry leaves बहुत अच्छा टेस्ट देती है sambhar को। तो अदरक, लहसुन, राई, मिर्च, करी पत्ता ये सब भून लेंगे और अब मैं इसमें प्याज ऐड करूँगी। तो यहाँ मैंने प्याज को ऐड किया। इधर कुकर में भी एक सीटी आ गई है। हम प्याज भून लेते हैं। ये देखिए, इसे हमें अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। तो बीच-बीच में चलाते रहिए और प्याज को भून लीजिए। तो देखिए प्याज लगभग भुन गया है। इसी तरह से इसको भूनना है। एक अच्छा इसमें कलर आ जाए तब तक आप इसे भूनिए और फिर इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो प्याज भुन गया, अब मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है और टमाटर को हमें मशी होने तक, पूरा अच्छे से कुक होने तक भूनना है। तो यहाँ मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ, जिससे टमाटर जल्दी गल जाएगा, जल्दी पक जाएगा। तो नमक आप ध्यान से डालिए, दाल उबालते समय भी हमने नमक डाला है और अभी भी हम नमक डाल रहे हैं। साथ ही मैं इसमें धनिया पाउडर ऐड करूँगी। तो यहाँ मैं धनिया पाउडर ऐड कर देती हूँ। इसे भी मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स करके मैश करते हुए हम कुक करेंगे। Sambhar masala भी मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो ये दो टेबलस्पून sambhar का मसाला है, इसे भी मिक्स कर लेते हैं। Sambhar में ड्रम स्टिक्स भी बहुत अच्छी लगती है, तो अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ये इमली का जो पानी है ये ऐड करूँगी। इमली का पानी ऐसे sambhar में बहुत टैंगी फ्लेवर देता है, बट अगर कई बार आपके पास इमली नहीं है तो आप लास्ट में आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो अगर इमली है तो डालिए, अगर नहीं है तो बाद में आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। हमारा मसाला जो छौंक है, tadka है, वो तैयार है।
तो ये देखिए सब चीज़ें अच्छे से कुक हैं, मशी हो गया है, मसाला अच्छे से भुन गया है, sambhar भी हमारी कुक हो गई है। जो हमने दाल कुकर में रखी थी वो भी बन गई है, ढक्कन देख लेते हैं। तो ये देखिए एकदम अच्छे से हो गया है। अभी इसमें मोटे-मोटे चंक्स हैं, ये देखिए दाल गल गई है और जो बैंगन, beans, आलू है इसमें मोटे-मोटे चंक्स हैं। तो मैं क्या करती हूँ, मैं हल्का सा ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये हैंड ब्लेंडर से एकदम पाँच सेकंड के लिए दो राउंड बस आपको मारने हैं। ऐसे इसको हल्का सा ग्राइंड कर लीजिए, एकदम फाइन पेस्ट जैसा नहीं बनाना है, सभी सब्जियों को नहीं पीसना है, बहुत हल्का सा मैंने इसे चलाया। अभी आप देखो कुछ कुछ इसमें सब्जियां होल हैं और कुछ कुछ पिस गई हैं। इससे क्या होता है, एक तो दाल भी अच्छे से ब्लेंड हो जाती है और सारी सब्जियां थोड़ी सी ब्लेंड हो जाती हैं तो बहुत अच्छा फ्लेवर देती हैं। अब हमने जो tadka तैयार किया था वो इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए ये मैंने इसमें tadka ऐड कर दिया है। इसको हम अच्छे से चलाएंगे, इसके साथ sambhar के साथ मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं बहुत अच्छा sambhar में कलर आया है। अगर आपको sambhar बहुत येलो पसंद है तो आप बैंगन के छिलके को भी निकाल सकते हैं। यहाँ मैंने बैंगन के छिलके को नहीं निकाला है इसलिए मेरे sambhar में कलर थोड़ा डार्क आएगा, बट अगर आपको बहुत येलो चाहिए तो आप उसका छिलका हटा दीजिए। अब हम इसे कुक करेंगे। Sambhar को जितना ज़्यादा कुक करते हैं उतना अच्छा ये टेस्ट देती है। तो आप कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिए। अगर आपको गाढ़ी sambhar पसंद है तो आप कम पानी डालिए, ज़्यादा पतली sambhar पसंद है तो आप पानी ज़्यादा डालिए। अभी देखो कितना अच्छा कलर दिख रहा है, बहुत अच्छे से sambhar पक रही है। धीमी आंच पर इसको हमें पंद्रह से बीस मिनट बॉईल करना है। अभी देखो ये साइड्स में जो झाग आ रहे हैं इसका मतलब ये है कि sambhar पक गई है। तो जब sambhar पकने लगती है या ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट पक जाती है तो ये साइड में से झाग और हल्की सी ना वाइट जैसी होने लगती है। आप देख सकते हो। इसका मतलब हमारी sambhar ऑलमोस्ट तैयार है। अब मैं इसमें काला नमक ऐड करूँगी। काला नमक बहुत अच्छा टेस्ट देता है, आप इसे स्किप मत करिए। इसमें मैं आधा टीस्पून काला नमक और आधा टीस्पून ही garam masala ऐड करूँगी। तो ये हम सबसे एंड में डालते हैं, जिससे बहुत garam masala का बहुत टेंगी सा बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। अभी आप देखो पूरा ऊपर एक ना झाग जैसी ऊपर एक लेयर है, इसका मतलब ये है कि sambhar हमारी पूरी पक गई है। ये देखो आप साइड्स में पूरा ना ये झाग जैसा इकट्ठा हो जाता है, यही इसकी पहचान है कि sambhar अच्छे से पक गई है।
Sambhar बिल्कुल डन है। मैं गैस बंद कर दूंगी और इसे एक बोल में निकाल लूँगी। अभी sambhar को मैंने ना बहुत पतला किया है ना बहुत गाढ़ा किया है। रखने के बाद एक दो घंटे के बाद sambhar ऑलरेडी गाढ़ी हो जाती है। जैसे जैसे ठंडी होगी गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी है, इसमें चंक्स भी दिखाई दे रहे हैं और सब कुछ अच्छे से मिक्स भी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करो। अगर आपको मेरे रेसिपीज़, मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये देखो आप, बहुत अच्छी बनती है, बहुत सिंपल है, बहुत इजी है। राइस, डोसा, इडली, पीनट चटनी, ये सब के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। See you in the next recipe. Bye.